आज मैं आपको एक ऐसे blog niche के बारे में बताऊंगा जिस पे अगर आपने दिल से काम कर लिया तो आपकी लाइफ बदल सकती है। सिर्फ एक ये blog टॉपिक आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकता है। आप सिर्फ एक ही blog से महीने के लाखों रुपए कमा सकते हो। आप लोग वैसे करते क्या हो, आप लोग एक टॉपिक की बजाय बहुत सारे टॉपिक्स पे आर्टिकल लिखने की कोशिश करते हो। आपको ऐसा लगता है कि यार हम एक से ज़्यादा पे लिखेंगे तो जल्दी से हम blogging से पैसा कमा पाएंगे, और यही आपकी सबसे बड़ी गलती होती है। तो आज मैं आपको जिस टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ वो है स्पोर्ट्स, जो कि अपने आप में इतना बड़ा blog niche है कि अगर आप इसके एक छोटे से टॉपिक पे भी काम कर लोगे ना तो आप महीने के चार पाँच लाख आसानी से कमा लोगे। लेकिन इन चार पाँच लाख को कमाने के लिए आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। लेकिन ये ऐसा blog niche है जिसमें लोगों का भी इंटरेस्ट है, लोग इसके आर्टिकल्स पढ़ना पसंद करते हैं और कंट्री के हिसाब से लोगों का स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट भी डिफरेंट होता है। तो इस video में मैं आपको पूरा कंप्लीट Case Study बताऊंगा कि कैसे आप स्पोर्ट्स का blog बना के महीने के घर बैठे चार से पाँच लाख रुपए कमा सकते हो। बोलने में आसान लगता है, मैं पहले ही बोलता हूँ मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप ये सोचते हो कि राहुल भाई ने बता दिया और हम थोड़ा सा करेंगे और पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। जो चीज़ें बताऊंगा उनको पहले समझना है और ढंग से सीखना है और अच्छे से अपने दिमाग में उतार लेना है कि मैं आपसे कहना क्या चाहता हूं। जब आप पूरी चीज़ें समझ जाओगे उसके बाद blog स्टार्ट करना। ऐसा मत करना कि वीडियो देखी, जो कि हम नॉर्मली करते हैं, किसी की भी वीडियो देखी उसने बता दिया कि महीने के इतने पैसे कमाओ, जाके डोमेन होस्टिंग खरीद ली या फिर डोमेन खरीद लिया, blog बना दिया और बाद में फिर आराम से बैठ जाते हैं ठंडे होके, भाई कुछ नहीं हो रहा। ये काम नहीं करना। आप लोग मेरी यूट्यूब फैमिली हो, आपको सबसे पहले चीज़ों को समझना है, समझने के बाद उसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है, पूरा प्लान बनाना है कि मुझे काम कैसे करना है, उसके बाद अपना blog बनाना स्टार्ट करना है। और आपसे मैं वादा करता हूं, अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करते हो तो आप blogging में हंड्रेड एंड टेन परसेंट सक्सेसफुल हो जाओगे, अपने सभी सपनों को सिर्फ एक blog से पूरा कर पाओगे। क्योंकि जब हम अपनी सारी मेहनत, सारा दिमाग एक जगह पे लगा देते हैं ना, तो वो बहुत अच्छे से वर्क करता है, बजाय कि उसके कि अपने दिमाग को हम दस जगह दौड़ा रहे हैं। तो दस जगह दौड़ाने से अच्छा एक ही blog टॉपिक पे लगा दो, चाहे वो कोई भी है, उसकी पूरी रिसर्च करो, काम करो और उसके बाद देखना कितने ज़बरदस्त लेवल के आपको रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन थोड़ा लॉन्ग टाइम तक करना, शॉर्ट टाइम यहाँ पे कुछ नहीं होता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ स्पोर्ट्स blog की पूरी Case Study, जिसको समझ के आप अपना एक blog बना सकते हैं sports niche के ऊपर और घर बैठे पैसा कमाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब भी हमें कोई काम करना होता है, चाहे बिजनेस हो, blogging हो, यूट्यूब हो, हमें अपने कॉम्पिटिटर्स को देखना चाहिए कि हम जिस टॉपिक पे काम करना चाहते हैं उस टॉपिक के ऊपर पहले से कौन-कौन से लोग काम कर रहे हैं। क्योंकि अगर ये कर लोगे आप तो आपको पता लग जाएगा कि जो मेरे कॉम्पिटिटर्स हैं जो गूगल पे रैंक कर रहे हैं वो किस तरह के आर्टिकल डाल रहे हैं, कितने आर्टिकल डालते हैं, कैसी उनकी वेबसाइट है, कितना traffic आता है, तो आप वो काम उनसे बेटर कर पाओगे। अगर आप डायरेक्टली यही करोगे कि किसी का वीडियो देखा, चाहे मेरा भी हो, और blog बना दिया, आपको यही नहीं पता मैं जिस टॉपिक पे काम कर रहा हूँ उस टॉपिक पे कौन-कौन से लोग पहले से गूगल में रैंक कर रहे हैं, तो आप कभी रैंक नहीं कर पाओगे, जो कि निन्यानवे प्रतिशत लोग गलती करते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कुछ स्पोर्ट्स की वेबसाइट जहां पे लाखों का traffic आता है, आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको काम कैसे करना है।
तो दोस्तों इस लिस्ट में जो सबसे पहली वेबसाइट है वो है फैंटेसी गुल्ली डॉट कॉम। अब ये जो वेबसाइट है पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इंडिया की वेबसाइट है और आप देख के हैरान रह जाओगे। नॉर्मल सा डिज़ाइन है इसका, कोई ज़्यादा खास डिज़ाइन नहीं है। और यहाँ पे जो traffic आता है ना वो आता है महीने का दो लाख छिहत्तर हज़ार और सारा traffic यहाँ पे ज़्यादातर इंडिया से है। अगर आप इस वेबसाइट के डिज़ाइन के देखोगे तो यहाँ पे देखोगे आप चारों तरफ एड्स ही एड्स लगी हुई है, जो कि सबसे ज़्यादा बेकार साइन होता है किसी भी वेबसाइट के लिए। इससे क्या होता है कि ज़्यादा एड्स लगाओगे यूज़र एक्सपीरियंस खराब होता है। अगर आप इस वेबसाइट से बेटर डिज़ाइन बनाते हो और आप इनके आर्टिकल्स देख के आइडिया लेकर अपने blog पे ऐसे ही आर्टिकल डालते हो तो आप इस वेबसाइट को बहुत आसानी से पीछे छोड़ सकते हो। और यही चीज मैंने आपको बोली थी कि अपने कॉम्पिटिटर्स को जब पहले आप एनालिस कर लोगे blog बनाने से पहले, तो आप उनको इजीली उनको पीछे छोड़ सकते हो और अपने blog को उनसे पहले लेके आ सकते हो। यहाँ पे जो दूसरी वेबसाइट है वो है क्रिकेट डिटेक्टर डॉट कॉम। अब ये जो वेबसाइट है ये भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, इसका भी डिज़ाइन कुछ खास नहीं है अगर आप देखोगे, लेकिन traffic इसका बहुत ज़्यादा खास है। अगर हम ध्यान से देखेंगे 5.4 मिलियन यानी चौवन लाख का इस पे traffic आता है। और इस पे एक ट्रिक लगाया हुआ है कि किस तरह से इस पे traffic आ रहा है, वो इस पे कुछ आर्टिकल्स ऐसे हैं जिसकी वजह से traffic आ रहा है, वो मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। फिलहाल के लिए आप देख सकते हो ज़्यादा कुछ खास डिज़ाइन नहीं है। और मेरे हिसाब से अगर आप एक अच्छा डिज़ाइन बनाओगे जनरेट प्रेस को यूज़ करके, इजीली इस वेबसाइट को आप पीछे छोड़ सकते हो। तीसरे नंबर पे है स्पोर्ट्स कीड़ा। अब ये तो है इंडिया की वेबसाइट, लेकिन इस पे जो traffic आता है ना वो ऑलमोस्ट यूएस से आता है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, इस पे जो traffic है वो है 75.2 मिलियन, यानी नियर अबाउट साढ़े सात करोड़ का इस पे traffic आता है महीने का। इस वेबसाइट को तो देखो आप कंपीट नहीं कर पाओगे क्योंकि बहुत पुरानी वेबसाइट है और आज के टाइम पे एक ब्रांड की तरह बन चुकी है। लेकिन जो बाकी मैंने वेबसाइट दिखाई है उनको आप आसानी से कंपीट कर सकते हो, पीछे छोड़ सकते हो और स्पोर्ट्स कीड़ा से आप मोटिवेशन ले सकते हो कि हम भी अपने blog को ऐसा बना सकते हैं, क्योंकि एक दिन स्पोर्ट्स कीड़ा ने भी पहला आर्टिकल डाला होगा, ऐसे ही आज अपना पहला आर्टिकल डाल रहे हो। इसके काम को देखना और आप भी एक दिन ऐसा ही अपने blog का ब्रांड बना सकते हो स्पोर्ट्स blogging के अंदर। इसके बाद जो दूसरी वेबसाइट है वो है स्पोर्ट्स ब्राउजर डॉट नेट। ये जो वेबसाइट है ये यूएसए की वेबसाइट है, तो ऑब्वियस सी बात है इस पे traffic यूएसए से ही आता है। इस पे जो मंथली traffic है वो है चार लाख तेरह हजार का। ज़्यादातर जो इसका traffic है वो यूएसए से ही है।
आप यहाँ से भी आर्टिकल्स के आइडियाज़ ले सकते हो कि अगर यूएस में blogging करनी है तो कौन-कौन से टॉपिक्स आपको लिखने होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका भी डिज़ाइन कुछ खास नहीं है, तो आप अगर अच्छा डिज़ाइन बनाते हो यहाँ से आइडियाज़ लेते हो। देखो सारे इन्होंने टॉप टेन डाले हुए हैं, top ten hottest ice hockey players in 2022, सारे टॉप टेन डाले हुए हैं। आप यहाँ से आइडिया लो, blog बनाओ, यूएस से traffic आएगा तो पैसा भी ज़्यादा कमा पाओगे। तो इन चार वेबसाइट से आइडिया लेना कंटेंट का, बाकी आगे आपको मैं डिटेल में भी बताने वाला हूँ, वो भी फॉलो करना कि किस तरह के आर्टिकल्स लिख सकते हो और आप इस blog niche से अच्छा खासा पैसा बना सकते हो।
तो दोस्तों अब जो हमारी बात आती है वो आती है स्पोर्ट्स का blog बना तो लेंगे, लेकिन इस पे टॉपिक्स क्या-क्या डालेंगे, किस-किस तरह के आर्टिकल लिखेंगे, तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा माइक्रो निच को। अब जैसे स्पोर्ट्स है, ये क्या है, एक निच है, इसमें छोटे-छोटे सब टॉपिक्स आते हैं, उनको हम बोलते हैं माइक्रो निच। अब आपकी चॉइस है कि आप पूरे स्पोर्ट्स को कवर करोगे या फिर स्पोर्ट्स में से एक छोटा सा टॉपिक लेके उसी के ऊपर blog बनाओगे। तो यहाँ पे मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि स्पोर्ट्स के अंदर कौन-कौन से माइक्रो निचेज आते हैं जिन पे आप blog बना सकते हो। आपका मन करे तो आप सारे माइक्रो निचेस पे बना लेना स्पोर्ट्स के, अगर आपका मन करे उनमें से किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को लेना जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, आप सिर्फ उसी पे blogging कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको एक आइडिया देता हूं, जो हमारा स्पोर्ट्स का blog niche है उसमें कितनी तरह के माइक्रो निचेज आते हैं और उन पे आप किस किस तरह के आर्टिकल लिख सकते हो, पूरा डिटेल में बताऊंगा, ध्यान से देखना। अगर आप Sports Blog बना के अपना blogging का करियर एकदम सफल बनाना चाहते हो, यहां से पैसा कमाना चाहते हो, तो ये वाला जो video का सेक्शन है इसको ध्यान से देखना।
तो दोस्तों बड़े ध्यान से देखना, मैं आपको बताने जा रहा हूं यहाँ पे आप स्पोर्ट्स के निच के अंदर कौन-कौन से स्पोर्ट्स पे काम कर सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारे माइक्रो निचेज आते हैं। अगर आप सभी पे काम करने जाओगे तो आपके लिए पॉसिबल नहीं होगा, तो आप इनमें से अपने इंटरेस्ट के दो या तीन चुन लेना। तो सबसे पहले हम माइक्रो निचेज देखते हैं। क्रिकेट आता है, सभी को पता है क्रिकेट सबसे ज्यादा इंडिया में फॉलो किया जाता है। उसके बाद फुटबॉल आता है, फुटबॉल पे काम कर सकते हो। यूएस के लोग इसे बहुत पसंद करते हैं अगर आप यूएस में रैंक करना चाहते हो। बैडमिंटन हो गया, volleyball, basketball, tennis, table tennis, इसके अलावा basketball, golf, wrestling, ice hockey, soccer, ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पे अगर आप blogging करोगे स्पोर्ट्स की तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं, आपका जो भी इनमें से पसंद का हो ना, आप उस पे blogging करना, आप इन सारों पे मत करना, चाहे इनमें से तीन या चार ले लो उस पे कर लेना, बट सभी पे मत जाना, अदरवाइज आप इस फील्ड में एकदम से सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। अब मैं आपको बताता हूं इन पे आर्टिकल कैसे कैसे लिखने हैं। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले आप आर्टिकल लिख सकते हो कि कोई भी किसी भी स्पोर्ट में जो आपने चुना है, कोई इवेंट आ रहा है, यानी कोई जैसे होता है ना क्रिकेट में वर्ल्ड कप आता है, जैसे फुटबॉल में वर्ल्ड कप आ रहा है फीफा का, तो इस तरह का कोई इवेंट आ रहा है उसकी न्यूज पे आप आर्टिकल डाल सकते हो, उस पूरे इवेंट को कवर कर सकते हो। इसके अलावा जो प्लेयर्स होते हैं, जो भी आपने स्पोर्ट्स चुना है उसके प्लेयर्स हैं, उनकी बायोग्राफीज डाल सकते हो।
प्लेयर से रिलेटेड उनकी फैमिली न्यूज़ आती है कि कहाँ पे घूमने गए, किसकी कितनी प्रॉपर्टी है, इस तरीके से आप उनके बारे में भी आर्टिकल डाल सकते हो। किसी पर्टिकुलर स्पोर्ट्स के अंदर क्या-क्या रिकॉर्ड्स हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हैं जो अभी तक कोई ब्रेक नहीं कर पाया, सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड किस प्लेयर के नाम है, उस स्पोर्ट्स के अकॉर्डिंग उन पे आर्टिकल डाल सकते हो। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स डाल सकते हो प्लेयर्स के रिगार्डिंग। तो इस तरीके के आर्टिकल आप स्पोर्ट्स निच पे लिख सकते हो। मैंने आपको वो चीजें बताई हैं जिसमें लोग इंटरेस्ट लेते हैं। अगर किसी प्लेयर के बारे में फैक्ट डालोगे तो लोग उसे पढ़ेंगे, रिकॉर्ड्स डालोगे उसको भी पढ़ेंगे, फैमिली न्यूज डालोगे कोई लोग उसमें भी इंटरेस्ट लेते हैं। तो ये सारी चीजें वो हैं। मैंने आपको दोनों चीजें बता दी कि माइक्रो निचेस कौन से हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं और क्या-क्या आर्टिकल आप डाल सकते हो। जो मैंने कंटेंट आइडिया आपको बताए हैं ये सभी स्पोर्ट्स में लगते हैं क्योंकि सेम निच है, एक तरह से माइक्रो निच अलग हो गए लेकिन कंटेंट इनमें सेम तरह का डलेगा। तो अपनी पसंद के चुने और उस हिसाब से आपको क्या करना है, आर्टिकल्स लिखने शुरू करने हैं।
तो दोस्तों मैंने आपको सारे माइक्रो निचेस बता दिए। अब यहाँ पे आपको अपने इंटरेस्ट के हिसाब से काम करना है। ऐसा मत सोचना कि राहुल भाई ने सब बताए हैं मैं सभी पे आर्टिकल्स लिखूंगा। चाहे आपको एक इंटरेस्ट का हो, दो हो, तीन हो, इनमें से कोई भी चुनना, उसको अपने blog में कैटेगरीज में ऐड करना और उस पर आर्टिकल्स लिखना शुरू कर देना। मैंने आपको ये भी बता दिया आर्टिकल्स किस किस तरह के लिख सकते हो। ये सब चीज़ें अगर आप करोगे लॉन्ग टाइम तक तो आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। तो दोस्तों अब आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट कि आपको जो कंटेंट है अपने इस blog पे कैसा डालना है। तो मैंने यहाँ पे तीन कैटेगरीज डिवाइड की हैं। एक है एवरग्रीन कंटेंट और एक होता है ट्रेंडिंग कंटेंट और एक होता है इवेंट। अगर आप अपने blog को ग्रो करना चाहते हो तो आपको इन तीनों कैटेगरीज पे काम करना है। मैं आपको एक एक करके समझाता हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं एवरग्रीन कंटेंट की। अब एवरग्रीन कंटेंट क्या होता है? जो कंटेंट आज भी है, कल भी था और हमेशा रहेगा, वो होता है एवरग्रीन कंटेंट। छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, जैसे कि क्रिकेट के वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हमने एग्जाम्पल लिया। अब जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है जब तक वो नहीं टूटेंगे तब तक वो वही रहेंगे। जैसे सचिन तेंदुलकर का वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या है, उन्होंने कितने रन बनाए, किस प्लेयर ने कितने शतक लगाए हैं अभी तक, कितने सबसे हाईएस्ट विकेट किसने लिए हैं, किसने सबसे ज़्यादा लंबा सिक्स मारा है। तो ये क्या है, रिकॉर्ड्स हैं, ये इतनी आसानी से चेंज नहीं होते। तो हर एक स्पोर्ट्स में कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स होते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आज भी हैं, कल भी हैं और हमेशा रहेंगी जब तक उनको कोई ब्रेक नहीं करेगा। तो ये होता है एवरग्रीन कंटेंट जो आपको अपने blog पे डालना है। चाहे आप कोई भी माइक्रोनिच चूज कर रहे हो या फिर क्रिकेट, फुटबॉल या कोई भी चूज कर रहे हो, हर एक स्पोर्ट्स में आपको एवरग्रीन कंटेंट मिल जाएगा। तो आपको अपने blog पे एवरग्रीन कंटेंट जरूर डालना है। इससे क्या होता है, गूगल से हमारे blog पे traffic आने लग जाता है। लेकिन जो एवरग्रीन कंटेंट होते हैं उनको रैंक होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन लंबे समय के लिए ये हमारे blog के लिए एक लॉटरी की तरह साबित होते हैं, जिससे लॉन्ग टाइम में हमारे blog पे बहुत सारा traffic आता है।
इसके बाद जो दूसरा हमारा कंटेंट की प्लानिंग के लिए मैंने टॉपिक यहाँ पे बनाया है वो है हमारा ट्रेंडिंग। अब जो ट्रेंडिंग न्यूज़ चल रही होती है, अगर आप अपडेटेड रहोगे, आपने देखो स्पोर्ट्स में blog बना लिया, अब आप अपडेटेड हो न्यूज़ चैनल्स पे, न्यूज़ की वेबसाइट्स पे, कोई भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड नई न्यूज़ आ रही है उसको पे आपने क्या करना है, आपने एकदम से अपने blog पे अपडेट कर देना है। उसके देखना गूगल पे जाना, जो भी न्यूज़ आई उससे रिलेटेड सर्च करना, गूगल आपको खुद दिखा देगा बहुत सारे कीवर्ड्स, उनको अपने आर्टिकल में यूज़ करना और ट्रेंडिंग न्यूज़ को एकदम से डाल देना। इससे क्या होगा, आपका जो blog है ना उसके रैंक होने के चांसेस एकदम से बढ़ जाएंगे। सपोज करो आप सबसे पहले अपडेट कर रहे हो, कहीं से देखा और आपने अपडेट कर दिया, गूगल पे कीवर्ड जरूर सर्च कर लेना उस न्यूज़ से रिलेटेड जो गूगल दिखाएगा उनको यूज कर लेना। और आपने अगर ये काम किया, सपोज आपने 100 आर्टिकल ट्रेंडिंग न्यूज़ पे डाल दिए स्पोर्ट्स की, 100 में से अगर 10 भी रैंक कर गए ना तो आपकी सारी मेहनत सफल हो जाएगी। तो जो ट्रेंडिंग आर्टिकल की कैटेगरी मैंने बनाई है वो आपको मदद करेगी गूगल में जल्दी रैंक करने के लिए, यानी इंस्टेंट traffic लाने के लिए। सारे के सारे नहीं रैंक करेंगे लेकिन कुछ रैंक करेंगे और इससे आपकी जो वेबसाइट की अथॉरिटी है, डोमेन अथॉरिटी यानी वेबसाइट की वैल्यू, वो बढ़ती जाएगी जैसे जैसे traffic आता जाएगा और आपके अदर आर्टिकल्स भी गूगल में रैंक करने लग जाएंगे। इसके बाद अपने blog पे और ज़्यादा traffic लाने का तीसरी जो कैटेगरी मैंने बनाई है वो है इवेंट blogging. अब स्पोर्ट्स में देखो बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, जैसे कि वर्ल्ड कप आया या फिर कोई और सीरीज चल रही है, चाहे क्रिकेट की हो, फुटबॉल जैसे फुटबॉल की फीफा वर्ल्ड कप आने वाला है, ऐसे ही हर एक स्पोर्ट्स में कुछ ना कुछ बड़ा इवेंट होता है। तो जब वो इवेंट आने वाला हो उससे 2-3 महीने पहले आप उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन डालना शुरू कर दो। इससे क्या होगा, जैसे जैसे वो पास आता जाएगा, इस 2-3 महीने में जो आपने काम किया होगा वो गूगल में रैंक करने लग जाएगा और जैसे ही वो इवेंट आएगा आपको इतना जबरदस्त लेवल का traffic मिलेगा कि आप खुद कहोगे यार मजा आ गया काम करके और सारी मेहनत सफल हो गई। तो ये जो पॉइंट था इसको ध्यान से समझना और अगर अच्छे से नहीं समझ आया तो इसको दोबारा देखना। तीन तरह की कैटेगरीज आपको बताई हैं, एवरग्रीन, ट्रेंडिंग और इवेंट। स्पोर्ट्स के अंदर तीनों पे काम करना है अपने blog पे अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हो स्पोर्ट्स blogging के अंदर। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है, भाई चलो ठीक है traffic भी आ गया, सब कुछ हो गया, जिन लोगों के पास गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं है तो इस blog niche पे कैसे मिलेगा। तो मैं आपको एक सीक्रेट टिप बताता हूँ। अपनी थीम को अच्छा रखना, जनरेट प्रेस थीम यूज़ करना अगर wordpress पे हो, अगर blogger के ऊपर हो तो गैलेक्सी थीम या स्टार्टर थीम यूज़ कर सकते हो, जो कि मैंने अपने टेलीग्राम में दी हुई है। जिनके पास जनरेट प्रेस नहीं है प्रीमियम वर्जन, वो मेरी टीम से कनेक्ट कर सकते हैं, आपको बहुत कम प्राइस में मेरी टीम अवेलेबल करवा देगी। और जिनके पास है वो अपनी जनरेट प्रेस थीम को इंस्टॉल करें, अच्छा सा डिजाइन बना ले। मैंने ऑलरेडी इस पे video बनाया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देख के अपने blog को कस्टमाइज कर ले। थीम आपकी सबसे अच्छी होनी चाहिए, आपके blog पे वही about us, contact us, privacy policy, terms and disclaimer के पेज होने चाहिए। नहीं बनाने आते उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में देख लेना। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है एडसेंस लेने के लिए, आपको कम से कम 15 ट्रेंडिंग न्यूज़ जो स्पोर्ट्स की होंगी उनमें खुद से आर्टिकल लिखना है, किसी का देख के मत लिखना। 15 आर्टिकल ट्रेंडिंग न्यूज़ पे और 2-3 आर्टिकल एवरग्रीन कंटेंट के आपको अपने blog पे डाल देने हैं। आपको 15 से 20 दिन के अंदर एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। इस ट्रिक को फॉलो करके देख लेना। इसके बाद जो लास्ट बोनस टिप मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपको बहुत जल्दी गूगल से traffic चाहिए और दबादब पैसा कमाना है तो ये ट्रिक आपको तब अप्लाई करना है जब आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है। इसमें आपको क्या करना है, इंडिया के अंदर आपने ड्रीम इलेवन का नाम सुना होगा, वहां पे क्या होता है, ड्रीम इलेवन ऐप के ऊपर दिन का करोड़ों का traffic है और लोग गूगल में लिख के क्या सर्च करते हैं, चाहे बास्केटबॉल हो, क्रिकेट हो या फिर फुटबॉल हो, कोई भी गेम हो जो जो वहाँ पे अवेलेबल है ड्रीम इलेवन में, लोग उनकी टीम्स को सर्च करते हैं कि आज का ये मैच है, इसके लिए कौन-कौन सी टीम बेटर रहेगी। तो आप थोड़ा सा रिसर्च करें, ड्रीम इलेवन की टीम देना शुरू करें अपने blog पे। जब एडसेंस अप्रूवल मिल जाता है, दिन का आपको लाख लाख का भी traffic मिल सकता है क्योंकि बहुत लोग सर्च करते हैं। और इस टॉपिक पे पर्टिकुलर मेहनत कर लोगे ना ड्रीम इलेवन पे आफ्टर एडसेंस, तो आपको यही टॉपिक महीने का 4 से 5 लाख रुपए कमा के दे देगा। और traffic आपको इतना आएगा ना और रैंक इतनी जल्दी होंगे ना, आप खुद सोचोगे भाई हो क्या रहा है, ये पॉसिबल कैसे है। लेकिन इसमें भी मेहनत लगेगी, कीवर्ड्स की मेहनत, आर्टिकल लिखने की मेहनत, थोड़ा सा रिसर्च। ऐसे ही नहीं आपने कैसे भी टीम बना के दे दी सिर्फ traffic लाने के लिए। ऑडियंस बनानी है तो दिल से काम करना, रिसर्च करना, 10 जगह से इंफॉर्मेशन पढ़ना, उसके बाद टीम देना। अगर लोगों को बेनिफिट हुआ ना, लोग आपकी वेबसाइट का नाम याद कर लेंगे और जब भी उनको ड्रीम इलेवन के लिए टीम चाहिए होगी ना, वो आपके blog पे आएंगे और औरों को भी बताएंगे भाई वहां से टीम लिया कर, बहुत अच्छी बनाता है और 10 में से 7-8 विन करती है। तो ऐसे करके ब्रांड बनाना, जस्ट traffic के लिए काम मत करना। कोई भी आर्टिकल डालोगे traffic और पैसे के लिए मत डालना, इसलिए डालना कि लोगों की वहां से हेल्प होगी। अगर ये मेंटेलिटी लेके चलोगे तो आपको blogging में और स्पोर्ट्स निच में काम करने से कोई नहीं रोक सकता। आपको 110% यहाँ पे सफलता मिलेगी। अगर आपको यहाँ पे कोई भी डाउट रह गया हो इस video से रिलेटेड, कमेंट करके बताना, मैं आपके लिए video बना दूंगा। वैसे मैंने कोशिश की है आपको सारे कुछ डाउट्स क्लियर करने की, फिर भी एक दो चीज़ें रह जाती हैं तो आप पूछ सकते हो। और blogging में 101% आपको सफलता मिलेगी। जस्ट आपको खुद पे बिलीव करना है कि हाँ मैं कर सकता हूँ। और कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो एक चीज़ अपने दिमाग में लाया करो कि कोई भी जब हम काम करते हैं, रियल लाइफ में भी करते हैं, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो हम उससे भागते थोड़ी हैं। हम क्या करते हैं, उसका सॉल्यूशन निकालते हैं और उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे ही blogging कर रहे हो, यूट्यूब कर रहे हो, ऑनलाइन अर्निंग का कोई भी तरीका कर रहे हो, प्रॉब्लम सबको आती हैं। आप अकेले नहीं हो, आप स्पेशल नहीं हो। अगर आपको ज़्यादा आ रही हैं तो इसका मतलब भगवान आपको बहुत ज़्यादा देना चाहता है, क्योंकि प्रॉब्लम्स ज़्यादा उन्हीं लोगों को आती हैं जिनके लाइफ में कुछ बड़ा होना होता है। तो घबराना मत, काम करते रहना, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। लेकिन जिस दिन आपने काम करना बंद कर दिया किसी प्रॉब्लम की वजह से, उस दिन सोच लेना आपका हर एक सपना, आपके माँ बाप के सपने सबके तोड़ रहे हो आप। तो खड़े होना, उस प्रॉब्लम को ढूंढना और आगे बढ़ जाना, आपको 110% सफलता मिलेगी।
मिलता हूं आपसे अगली video में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, मेहनत करते रहना, सक्सेस जरूर मिलेगी। Bye bye.